नमस्कार दोस्तों, Bank Nifty एनालिसिस की एक और वीडियो में आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, Bank Nifty की फाइनल क्लोजिंग हमें मिली है 49,424 की और Bank Nifty ने इस साल की सबसे बड़ी तेजी दिखाते हुए 1223 पॉइंट ऊपर जाके Bank Nifty ने आज क्लोज किया है और Bank Nifty अपने ऑल टाइम हाई यहाँ पे Bank Nifty ने दिखाया और ऑल टाइम हाई की क्लोजिंग भी Bank Nifty ने यहाँ पे दी। जैसा कि मैंने वीकली एनालिसिस के चार्ट पर आप लोग को बताया था कि Bank Nifty देखिए यहाँ पे कंसोलिडेट कर रहा है, तो हमारे लिए यही जो जोन है वो रजिस्टेंस जोन है। जैसे four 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 eight forty eight thousand eight eighty eight का लेवल मैंने बताया था कि ये रेजिस्टेंस लेवल है। Bank Nifty जब इसके ऊपर कंसोलिडेट करने लगेगा, इसके ऊपर टिकने लगेगा, तो क्या होगा, जिन लोगों ने भी इस कैंडल में शॉर्ट किया होगा या फिर जिन लोगों ने आज सुबह सुबह शॉर्ट कर लिया होगा, वो सारे लोग शॉर्ट कवरिंग करने के लिए यहाँ पे आ जाएंगे, क्योंकि Bank Nifty इस रेंज के ऊपर ट्रेड करना स्टार्ट करेगा तब, क्योंकि बहुत कंसोलिडेट यानी तीन चार दिन कंसोलिडेशन के बाद में हमने यहाँ पे गैप डाउन ओपनिंग देखी थी और काफ़ी बड़ी यहाँ पे काफ़ी बड़ा फॉल यहाँ पे Bank Nifty में देखने को मिला था। उसी तरह से जैसे इस लेवल को हमने निकाला, हमें बहुत बड़ी कैंडल यहाँ पे बनती हुई दिखी और Bank Nifty अपने ऑल टाइम हाई के पास जाके यहाँ पे क्लोज हुआ है। तो Bank Nifty में अब देखिए इंपॉर्टेंट लेवल क्या निकल के आएंगे, ऊपर की साइड में वो इंपॉर्टेंट लेवल निकल के आएंगे Bank Nifty के लिए, वो नजर नजर रखिएगा आप, क्योंकि जिस तरह का पैटर्न का ब्रेकआउट हुआ है तो यहाँ पे जो फर्स्ट मूव Bank Nifty के लिए आएगा वो यहाँ पे रहेगा forty nine thousand eight eighty eight का, इस लेवल पर नजर बना के रखिएगा। और forty nine thousand eight eighty eight के बाद एट एट्टी एट से लेकर के fifty thousand thirty three, fifty thousand thirty three ये छोटा सा रेजिस्टेंस यहाँ पे देखने को मिलेगा। अगर इस लेवल को निकालता है तो फिर बहुत बड़ी कैंडल आपको बनती हुई दिखेगी। तो इस लेवल पे आप नजर बना के रखिए, क्योंकि ऑलरेडी आज बारह सौ पॉइंट की कैंडल बन चुकी है, तो हो सकता है कल थोड़ा बहुत कंसोलिडेट करे या थोड़ा बहुत जहां पे ओपन हो उसी जगह के आसपास कहीं पे कंसोलिडेट करे या थोड़ा बहुत प्रॉफिट बुकिंग यहाँ पे देखने को मिले। लेकिन नजर बना के रखिएगा, व्यू आपका तेजी साइड में यहाँ पे ही लोगों का लोगों ने बना के रखा हुआ है। जिन लोगों ने भी यहाँ पे आज की आज यहाँ पे जिन लोगों ने भी बाइंग किया होगा Bank Nifty को, उनका एसएल वो लोग क्या लगा के रखे होंगे, वो लगा के रखे होंगे forty eight thousand nine hundred के आसपास का उन्होंने अपना एसएल लगा के रखा होगा। यानी अब सेलर एक्टिव कब होंगे, जब ये forty nine thousand eight hundred के नीचे ट्रेड करना स्टार्ट करेगा और क्लोज करेगा ना, तभी यहाँ पे सेलर यहाँ पे सोचेंगे थोड़े बहुत डाउनफॉल के लिए। जब तक ये इसके ऊपर रहेगा ये बायर की कंट्रोल में ही रहेगा। ये एक दिन के व्यू के हिसाब से बता रहा हूँ, यानी इंट्राडे के व्यू के हिसाब से बता रहा हूँ। अगर थोड़ा शॉर्ट टर्म व्यू रखेंगे, चार दिन पाँच दिन रखेंगे, तो आपके लिए बेस्ट जो एसएल यहाँ पे निकल के आता है वो क्या निकल के आता है टेक्निकली, ये रेंज, जिस रेंज को हमने कंसोलिडेट करके हम गिरे थे और जिस रेंज के पास जाके हम टाइम बिता रहे थे, तो ये रेंज अब जो बड़े मूव के लिए जो लोग खेल रहे होंगे उनका एसएल कहाँ पे लगेगा, forty eight thousand four forty four का। तो यहाँ पे नजर बना के रखिएगा, जो शॉर्ट टर्म एक या दो दिन के लिए जिन्होंने बनाई होगी पोजीशन उनका स्टॉप लॉस ये रहेगा, और जिन्होंने वीकली मंथली एनालिसिस पे ट्रेड लिया होगा उनका एसएल जो होगा वो forty eight thousand four forty four के आसपास में रहेगा। नेक्स्ट में ऊपर की साइड में फिफ्टी थाउजेंड थर्टी थ्री का यहाँ पे आपको नजर आएगा, क्योंकि फिफ-, क्योंकि 50,000 अपने आप में साइकोलॉजिकल रेजिस्टेंस का काम करेगा, तो यहाँ पे आप नज़र बना के जरूर रखिएगा। आप चलिए 15 मिनट के चार्ट पे देखते हैं कि कल Bank Nifty किस तरह से मूवमेंट कर सकता है या क्या बेस्ट सेटअप हो सकता है कल के लिए। मैंने यहाँ पे 15 मिनट का चार्ट लगा लिया और 15 मिनट के चार्ट पे देखेंगे तो जो फर्स्ट कैंडल यहाँ पे बहुत बड़ी ग्रीन कैंडल बनी, गैप अप थोड़ी सी हमारी ओपनिंग मिली और उसके बाद हमने कंसोलिडेट किया और जैसे इस लेवल को निकाला Bank Nifty धीरे धीरे करके बिल्कुल ऊपर की साइड में निकलते गया और इस लेवल के आसपास जो कि हमने बताया था कि forty, forty nine thousand fifty five इस लेवल पे आप नजर बना के रखिएगा। और जैसे इस लेवल के आसपास देखिए यहाँ पे 15 मिनट लगभग एक घंटे मार्केट ने यहाँ पे कंसोलिडेट किया Bank Nifty ने और उसके बाद जैसे ही ये 55 को क्रॉस किया बहुत तेजी से यहाँ पे आपको 400 पॉइंट की एक मूवमेंट और दिख गई, यानी तीन कैंडल, देखिए चार कैंडल यहाँ चार से पांच कैंडल में कंसोलिडेट किया और तीन कैंडल में ही यहाँ आपको 400 पॉइंट के मूव यहाँ पे Bank Nifty ने दिखा दी। तो ये सारा गेम जो है वो शॉर्ट कवरिंग मूव का था कि शॉर्ट कवर यहाँ पे हुए, बहुत सारे शॉर्ट कवर हुए। जिन लोगों ने 49,000 को अपना एसएल बना के रखा होगा, जिन्होंने शॉर्ट किया होगा उनका एसएल 49,000 के आसपास कहीं रहा होगा, तो वो सारे शॉर्ट कवर होते होते Bank Nifty 49,500 के आसपास यहाँ पे पहुंच चुका है। तो अभी देखिए कल के लिए क्या इंपॉर्टेंट है, इंट्राडे के लिए इंपॉर्टेंट है कि अगर Bank Nifty इस जोन में कहीं पे ओपन होता है और इस जोन में ओपन होने के बाद ऊपर की साइड में हाई को ब्रेक करता है तो एक मूवमेंट आपको और देखने को मिलेगी। इंट्राडे में वो मूव रहेगा 49,577 और उसके बाद 49,766, इस लेवल पर नज़र बना के रखिएगा नेक्स्ट डे के लिए, यानी कल के लिए। अगर हम इसी जोन में कहीं पे ओपन होते हैं तो ध्यान रखिएगा, अगर हम इस जोन में कहीं पे ओपन होते हैं तो यहाँ पे बायर फिर से आपको देखने को मिल जाएंगे। लेकिन हाँ, यहाँ पे पहले कंसोलिडेट करने दीजिए, बिना कंसोलिडेशन के कोई भी ट्रेड लेना यहाँ पे रिस्की हो जाएगा, क्योंकि ऑलरेडी हम कल 1200 पॉइंट ऊपर जा, आज 1200 पॉइंट ऊपर जा चुके हैं। तो अगर कल मान लीजिए कोई गैप डाउन ओपनिंग होती है 250, 300, 400 पॉइंट की और कंसोलिडेट करके, यानी 5-7 मिनट जैसे इस तरह से कंसोलिडेट किया ना, ऐसा कोई कंसोलिडेशन करके अगर डे हाई का ब्रेकआउट करता है तो एक मूवमेंट आपको फिर से मिलेगा और फिर Bank Nifty आज वाले हाई के आसपास जाता हुआ आपको नजर आएगा। देखिए डाउनफॉल तभी आएगा जब इस लेवल के नीचे कंटिन्यू ट्रेड करेगा, कंटिन्यू इस लेवल के नीचे ट्रेड करता रहेगा ना, तभी यहाँ पे कुछ थोड़ी बहुत डाउनफॉल की मूवमेंट आपको देखने को मिलेगी। लेकिन एक स्ट्रांग सपोर्ट ऑलरेडी मैंने बताया कि 48,800 और नीचे 48,444, ये स्ट्रांग सपोर्ट का काम करेगा। तो यहाँ पे शॉर्ट करने की बजाय वेट करना ज़्यादा अच्छा रहेगा कि अगर इस लेवल के आसपास आए और कोई कंसोलिडेशन के बाद कोई कैंडल बुलिश कैंडल बने तो वहाँ पर हम इसको ऊपर की साइड में जाते हुए देख सकते हैं। ऊपर की साइड में जो रजिस्टेंस है वो ऑलरेडी मैंने इंट्राडे के लिए रजिस्टेंस आप लोग को बता दिया। अगर गैप अप ओपन हो तो शांति से बैठे रहिएगा। मेरे ख्याल से गैप अप ओपन होने के बाद थोड़ी बहुत प्रॉफिट बुकिंग हो सकती है, लेकिन गैप अप ओपन, ओपन होने के बाद कोई निगेटिव कैंडल 5 मिनट या 15 मिनट पे कोई निगेटिव कैंडल आपको दिखे, जैसे यहाँ पे कोई आपको कैंडल दिखे, ये ग्रेव स्टोन दोजी दिखे या फिर कोई शूटिंग स्टार कैंडल दिखे, तब इसको आप थोड़ा बहुत वहाँ पे ऊपर की साइड में थोड़ी प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिल सकती है। दोस्तों ये थी हमारी आज की वीडियो। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करते रहिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।